भारत और पाकिस्तान में चल रहे स्तनाव के बीच में जहां पाकिस्तान जुकता नजर आ रहा है और गिरफतार भारतिय वायू सेना के विंग कमांडर को वापस करने पर मजबूर हुआ है इसे भारत की कुटनेतिक जीत बताई जा रही है दरसल भारत ने पाकिस्तान के सामने ना जुकने का फैसला लिया था और दुनिया के बड़े देश पाकिस्तान के खिलाफ से वही भारतिय लोग अभिनंदन के स्वागत और सम्मान में नारेबाजी करते न जरा है लेकिन इसी बीच विदेशी मीडिया समू ने वल्दमान का अफमान करते हुए उन्हें पाकिस्तानी जंडे के साब दिखाया दरसल समाचार एजेंसी बीबीसी ने भारतिय विंग कमांडर अभिनंदन को लेकर प्रधान मंतिर नरेंद मोधी पर कटाक्ष करते हुए एक काटून बनाया इस काटून में एक तरफ विंग कमांडर अभिनंदन है तो दूसी तरफ पीए मोधी मोधी के पीछे बीजेपी का जंडा लगा है और लिखा है प्रधान सेवक जबकि अभिनंदन के पीछे पाकिस्तान का जंडा लगा है और लिखा है सेवक इस काटून के बाद बीबीसी की लोगों ने खूब आलोचना की है आईए आपको कुछ यूजर्स के ट्विट दिखाते हैं सुरेंद्र गोयर विचित्र ने इस पर कमेंट किया और लिखा व्यंग चित्र में सुधार करें अभिनंदन सेवक नहीं देश के रक्षक है और नणेंद मोधी जी सेवक ऐसे नाजुक मौके पर देशवासियों की भावनाव को आहत नहीं करें वही प्राची वाजपेईन ने लिखा ये पाकिस्तान को प्रमोट कर रहे हैं BBC हिंदी इंडिया के अगेस्ट काम करने वाला बेस्ट एजेंसी है उन्होंने आगे लिखा सेना के खिलाप रवईये को हमने देखा है बाला कोट में हुए हमले के बाद आपके एक पोस से पता चलता है कि आप किस साइट थे कई यूजर्स ने लतार लगाते हुए लिखा की विंग कमांडर के पीछे पाकिस्तान का जंडा लगा कर अभिनंदन का अफमान कर रहे हैं इसी करी में कॉंग्रेस ने ताव विवादो की मलिका प्रियंका चतुर्वेदी ने अभिनंदन का अफमान करते हुए इस काटून को शेयर कर दिया इसको लेकर बीजेपी के प्रवक्ता संबीत पात्रा ने कहा कि कॉंग्रेस पार्टी पाकिस्तानी जंडे और इम्रान खान का प्रचार प्रसार करने में व्यस्त है प्रियंका चतुर्वेदी पहली भी ऐसे ट्वीट्स कर चुकी है कुछ दिनों पहले उन्होंने प्रियंका गांधी की रैली में आसमाल से भीर उतार दी थी हाली में उन्होंने चंद्रशेखर आजाद की पुर्ण्यतिती पर उनके नाम के साव भगत सिंग की फोटो भी शेयर की थी प्रियंका चत्रवेदी द्वारा भालतिय विंक कमांडर का अपमान की जाने के बाद लोगों ने उनकी जम कर क्लास लगाई यो यो फणी सिंग ने प्रियंका को फटकार लगाते हुए कहा कि यह ट्वीट मोदी के प्रति नहीं बलकि देश के प्रति उनकी घ्रिना को दिखाता है उसने कहा कि पाखिस्तान इस ट्वीट को जल्द ही लपक लेगा ग्यातों की हाली में पाकिस्तान ने राहुल गांधी सहीत अन्य विपक्ची निताओं द्वारा मोधी के खिलाब दिये गए बयान का अपने पक्च में इस्तिमाल किया था संदेश नायक नामक यूजर ने लिखा पाकिस्तान के जंटे के साथ हमारे वीर जवान पाइलर्ट को प्रदर्शित ना करे आपकी सरकार में इतनी शक्ती ना थी कि अभिनंदन की रिहाई करा लेती अगर आप हमें फेस्बुक पर देख रहे हैं तो फॉलो करे और सी फोर्स्ट करे और अगर यूटूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करे और बेल आइकन दबागे